तो सबसे पहले हम बात करेंगे एशियन पेंट लिमिटेड के बारे में। अगर हम आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस देखने को मिला। अगर हम शुरुआत की बात करें तो शुरुआत में थोड़ा बहुत हमें प्रेशर देखने को मिला था, बट जितना शुरुआत में गिरा था उतने दोस्तों स्टॉक हमें फिर से कम बैक भी करते हुए देखने को मिला। अगर हम एशियन पेंट लिमिटेड की बात करें तो आज के दिन कंपनी में एक इंपॉर्टेंट और एक पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आया। अगर हम उस न्यूज़ की बात करें तो दोस्तों एल आई सी के साइड से आपको पता है एल आई सी सिर्फ आपको बहुत जगह इनके आपको इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाता है, बहुत सारे कंपनी में आपको बहुत बड़े बड़े आपको इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाता है, जिनमें से आप बोल सकते हो एशियन पेंट भी आप एक बहुत बड़े बोल सकते हो उनमें आपको इस एल आई सी का बहुत बड़े एक्सपोजर भी देखने को मिल जाता है। सो उनके जो एक्सपोजर थे उसमें दोस्तों और अच्छे खासे वो इन्वेस्टमेंट करते हुए देखने को मिला। मतलब जो पाँच परसेंट के नीचे कंपनी मतलब एल आई सी के स्टेक थे उनको इंक्रीज करके आप वो स्टेक फाइव परसेंट के हमें ऊपर जाते हुए देखने को मिला। और इसी न्यूज़ को अगर हम थोड़ा और कंटिन्यू कर लें तो आप देख पा रहे हैं कि एल आई सी ने लगभग और extra forty eight thousand six fifty two shares उन्होंने बाय किया और जो प्राइस है लगभग तीन हज़ार चार सौ के आसपास, जो कि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ही है। और उसी के साथ साथ जो इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया दोस्तों वो लगभग सिक्सटीन करोड़ के भी ऊपर, और ये कब के डेट थे तो कल के दिन हमें ये परचेस होते हुए देखने को मिला था। तो ऑब्वियसली अगर हम इस न्यूज़ की बात करें दोस्तों, मतलब स्टॉक इतने लगभग अपने टॉप पे होने के बाद भी, मतलब जब स्टॉक गिरा था तभी उसने बाय नहीं किया था, जब स्टॉक ने ऑलमोस्ट बहुत हद तक रिकवर किया तब स्टॉक को इस टॉप पे हमें और भी एल अपना स्टेक इंक्रीज करते हुए देखने को मिला। यानी कि अब अगर आप इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो अभी तक दिसंबर क्वार्टर के तो अपडेट नहीं हुआ, लेकिन जब अपडेट होगा तब आप बोल सकते नहीं नेक्स्ट क्वार्टर में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि उन्होंने कल के दिन जनवरी में उन्होंने बाय किया। लेकिन अगर आप इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो जैसे आप डी एस पे क्लिक करोगे तो डी एस के बाद कितना स्टेक है आपको दस परसेंट के आसपास देखने को मिल जाएगा, और दस परसेंट से भी मैक्सिमम स्टेक आपको एल आई सी के पास ही देखने को मिल जाएगा, जो कि लगभग लगातार वो स्टेक अपना इंक्रीज ही करता है पिछले कई क्वार्टर से। और जो इस बार आपको क्वार्टर में देखने को मिला four point four eight percent के आसपास, साथ से इस क्वार्टर में भी देखने को मिलेगा। और उसके बाद जो नेक्स्ट क्वार्टर आएंगे उसमें भी कंपनी के एल आई सी के स्टेक आपको इंक्रीज ही देखने को मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली अगर हम इस न्यूज़ की बात करें तो एशियन पेंट के लिए एक हमें पॉजिटिव न्यूज़ ही देखने को मिल जाते हैं। लेकिन आपको पता है कि उससे भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और उससे भी पॉजिटिव न्यूज़ है, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर, और इस बार जो कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर आने वाले हैं खास करके इस कंपनी के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और उसके पीछे का दो मेन रीज़न है। अगर हम पहला रीज़न की बात करें कि बाजार के एस्टिमेट, तो आपको तो पता ही है कि सेवनटीन जनवरी को यानी कि इसी मंथ आपको इन कंपनी के नंबर देखने को मिलेगा। और जो एस्टिमेट बाजार कर रहे हैं दोस्तों, सबसे हाईएस्ट एस्टिमेट बाजार इस बार एशियन पेंट से उम्मीद कर रहे हैं, जो कि लगभग नौ हज़ार सात सौ बीस करोड़ के सेल्स बाजार एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
और प्रॉफिट की बात करें तो लगभग 14 के आसपास की ईपीएस। अगर हम इस नंबर को पिछले क्वार्टर से और पिछले ईयर से अगर हम कंपेयर करके देखें तो आप देख पाएंगे अब तक अगर आप पिछले ढाई साल के अगर आप इसके क्वार्टरली नंबर को स्टडी करोगे तो सबसे हाईएस्ट नंबर आपको इस बार देखने को मिलेगा। अगर कंपनी वाकई इस बार बाजार के हिसाब से उम्मीद अपना नंबर सेल्स प्रेजेंट कर देता है तो इससे पहले 9,700 करोड़ के सेल्स अभी तक तो हमें देखने को नहीं मिला, तो शायद इस बार कंपनी एक अच्छे नंबर ज़रूर दिखा सकता है। और ऑब्वियसली अगर कंपनी ने वाकई इस प्रकार के नंबर दिखा दी, मतलब ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे अगर asian paints अच्छे नंबर दिखा दे, और पूरे पूरे चांसेस है क्योंकि कंपनी की जो सितंबर के बाद जो दिसंबर क्वार्टर रहता है हर पेंट कंपनी के आपको उनके नंबर थोड़ा सा अच्छे देखने को मिल जाता है। अगर आप सितंबर अगर क्वार्टर से कंपेयर करके देखोगे तो हर बार जो दिसंबर के नंबर रहता है वो हमें बहुत ही अच्छे देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो सितंबर क्वार्टर के नंबर आता है उसमें थ्री मंथ के इनकम होता है। अगर हम बात करें अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, तो उन थ्री मंथ पे हमें मैक्सिमम सबसे ज़्यादा हमें फेस्टिवल देखने को मिल जाता है। तो उनके चलते इन कंपनी में अगर हम खास करें पेंट वाले कंपनी की हमें अच्छे खासे इनकम भी करते हुए देखने को मिल जाता है। तो जिनके चलते शायद से पेंट वाले कंपनी के नंबर हमेशा की तरह इस बार जो दिसंबर क्वार्टर के नंबर आएंगे वो हमें अच्छे देखने को मिले। और वाकई अगर खास करके जितना बाजार एस्टिमेट कर रहे हैं कि ईयरली भी बहुत अच्छा आना चाहिए और क्वार्टरली भी बहुत अच्छा आना चाहिए, 9,700 करोड़ के ऊपर सेल्स आना चाहिए, अगर ऐसे नंबर दिखा दिए तो दोस्तों जो पिछले दो साल से स्टॉक एक लंबे कंसोलिडेशन में कभी इस लेवल तक जाता है, फिर स्टॉक में एक अच्छे खासे प्रॉफिट की बुकिंग आता है, फिर कम बैक करता है, फिर गिरावट, अभी फिर से स्टॉक अपने उस लेवल पे आ गए। अगर इसी के बीच में अगर कंपनी नंबर दिखा दे तो एक बहुत बड़े ब्रेकआउट भी हो सकता है और स्टॉक अपने दो साल पुराना लेवल को ब्रेक करके फोर थाउजेंड को पार करके भी स्टॉक आपको आगे की ओर जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो कंपनी फंडामेंटल कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और एक कंसिस्टेंसी प्लेयर है। आप देख पाएंगे नाइनटीन नाइन्टी से फाइव से इसकी लिस्टिंग है और एक निफ्टी फिफ्टी वाली भी स्टॉक है। तो लंबी अवधि में इसको जो जर्नी है आपको ऊपर ही देखने को मिल जाएगा। अपने इस सेक्टर का ये लीडिंग कंपनी है, बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी है, तो बहुत ही कमाल की कंपनी, किसी के पास अगर नहीं है तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर स्टडी कर सकते हो। अभी ब्लाइंडली जाके खरीदना नहीं है। सेवनटीन जनवरी को कंपनी के नंबर है, नंबर तक वेट कर लेना, नंबर देखना, उसके बाद आराम से इसके बारे में अपना डिसीजन आप ले सकते हैं। देन बात करेंगे mtar टेक्नोलॉजी। अगर हम mtar टेक्नोलॉजी की बात करें तो जो गिरावट है वो गिरावट हमें अभी तक कंटिन्यू देखने को मिला। अगर हम आज के दिन की भी बात करें तो लगभग एक सौ एक परसेंट डाउन, पिछले एक मंथ में नियर बाई चार परसेंट के आसपास। और अगर हम सिक्स मंथ की बात करें तो हाल ही में जो कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर देखने को मिला, उसके बाद जो मैनेजमेंट के हमें वीक गाइडेंस देखने को मिला कि आने वाले जो और दो क्वार्टर रहेंगे एफ आई ट्वेंटी फोर में कंपनी के गाइडेंस उन्होंने जो रिवाइज किया, जो गाइडेंस, जो सेल्स, जो ईबीटा उन्होंने दोस्तों कट किया, उनके चलते जो स्टॉक में गिरावट देखने को मिला, स्टॉक टॉप लेवल से मतलब बोल सकते हो वन थर्ड हमें होते हुए देखने को मिला, वन फोर्थ हमें होते हुए देखने को मिला, मतलब ट्वेंटी परसेंट तक स्टॉक में हमें एक अच्छे खासे करेक्शन भी देखने को मिला। तो ये जो स्टॉक में आपको करेक्शन देखने को मिला, सिर्फ इसमें ये नहीं कि मैनेजमेंट की गाइडेंस था या फिर नेगेटिव गाइडेंस था, मैनेजमेंट कुछ उसके साथ साथ कुछ और भी चीज़ें था जो कि लगातार इस कंपनी के प्रमोटर के सेलिंग। अगर आप इस प्रमोटर के होल्डिंग को देखोगे तो लगातार आपको इनसाइडर सेलिंग देखने को मिलेगा, जिनके चलते स्टॉक में और भी आपको एक अच्छे खासे प्रेशर बनते हुए देखने को मिल रहा है। और अगर हम इसी न्यूज़ को अगर हम आज के दिन की भी बात करें तो आप देख पाएंगे 28 दिसंबर को कि उनके जो प्रमोटर है, आप नाम भी देख पा रहे रेड्डी जी, तो उन्होंने दोस्तों लगभग sixty twenty six thousand share insider के हिसाब से वो हमें सेल करते हुए देखने को मिला। और ये कोई पहली बार नहीं, अगर आप इसके दिसंबर के डेटा निकाल के देखोगे तो हम आ चुके हैं दोस्तों कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, तो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। बल्क डील की बात करें, ब्लॉक डील की बात करें और सीट ट्रेड की बात करें तो हमें इनसाइडर ट्रेडिंग पे देखना है। तो अगर आप इस पर जाओगे तो आप देख पाएंगे दिसंबर मंथ में सिर्फ एक ही मंथ में आप देख पा रहे हैं कल्पना रेड्डी की बात करें जो कि प्रमोटर है, उन्होंने लगभग फिफ्टी वन थाउजेंड शेयर्स उन्होंने बेचा इस प्राइस पे। उसके बाद आप देख पाएंगे दूसरे प्रमोटर, उन्होंने लगभग फिफ्टी थाउजेंड के आसपास शेयर उन्होंने सेल किया। उसके बाद और एक प्रमोटर ग्रुप है जो कि लगभग उन्होंने twenty five thousand, twenty two thousand five hundred share उन्होंने सेल किया। साथ ही साथ और भी देखोगे तो सारी चीज़ें आपको दोस्तों प्रमोटर ही देखने को मिल जाएगा और आपको ये एक ही मंथ में देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़े इनसाइडर ट्रेडिंग भी, मतलब जितने भी इनके प्रमोटर है लगभग सभी ने थोड़ा बहुत हमें इस कंपनी में दिसंबर मंथ में एक अच्छे खासे इंसाइडर सेलिंग भी हमें करते हुए देखने को मिला। कौन सी प्राइस पे आप देख पाएंगे, हर प्राइस पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली इसके चलते आप बोल सकते हो जो कंपनी के इस क्वार्टर यानी कि दिसंबर के जो डेटा अपडेट होगा उसमें जो प्रमोटर के होल्डिंग एक टाइम फिफ्टी परसेंट थे, फिर फोर्टी सेवन हुआ, फिर फोर्टी सिक्स, फिर सीधा थर्टी नाइन, शायद से आपको इस बार थर्टी नाइन के भी नीचे देखने को मिले। कितना देखने को मिलेगा तो ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बट इतना ज़रूर कि शायद से आपको थर्टी नाइन के नीचे देखने को मिले। बट जितना स्टेक प्रमोटर ने बेचा क्या उतने स्टेक एफ I S जो लगातार बाय कर रखे हैं उन्होंने इस बार भी अपनी हिस्सेदारी इंक्रीज़ किया। डी एस जिनके पास पिछली बार उन्होंने चार परसेंट स्टेक बेचा था, क्या वो फिर से स्टेक अपना इंक्रीज़ करता है या डिक्रीज़ करता है, ये भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्योंकि ज़्यादा अगर स्टॉक, अगर हर कोई इन स्टॉक से निकलता जाता है तो डेफिनेटली वो एक रिस्की पॉइंट तो ज़रूर बनता है। तो एक नेगेटिव पॉइंट ज़रूर है कि लगातार प्रमोटर अपने से मतलब इनसाइडर ट्रेडिंग के हिसाब से बेचते जा रहे हैं। और उसी के साथ साथ कुछ अगर हम और दो इंपॉर्टेंट नेगेटिव पॉइंट की बात करें, जो कि अगर आप mtar टेक्नोलॉजी में बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट करने से मतलब इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो तो ये भी दो पॉइंट आपको आप ज़रूर नोट करके चल सकते हो। उसमें से एक पॉइंट जो कि बैलेंस शीट, अगर बैलेंस शीट को देखोगे तो रिजर्व डेफिनेटली ग्रो हो रहा है क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट ग्रो हो रहा है, तो 600 करोड़ के आसपास की रिजर्व है। लेकिन अगर आप कंपनी के डेप्थ को देखोगे लॉन्ग टाइम, तो एक टाइम पे सिर्फ सत्रह अठारह करोड़ की कंपनी के पास डेप्थ है, जो कि आज ढाई सौ करोड़ के आसपास कंपनी के डेप्थ हमें जाते हुए देखने को मिला। तो ये बिल्कुल भी अच्छे से नहीं, क्योंकि जितनी ज़्यादा ये इंक्रीज़ होगा उतनी ज़्यादा कंपनी को इंटरेस्ट पे करने पड़ेंगे और आने वाले टाइम में कंपनी के प्रॉफिट में हमें अच्छे खासे फ्लैक्चुएशन भी देखने को मिल सकता है। और अगर प्रॉफिट में फ्लैक्चुएशन होगा तो उसके इम्पैक्ट आपको स्टॉक प्राइस में भी देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ जो कंपनी के लोन उठा दे दोस्तों, वो भी अपने शेयर्स को, मतलब जो उनके पास थर्टी नाइन परसेंट स्टेक है उनमें से साढ़े छः परसेंट स्टेक ही दूसरे के पास प्लेज है। तो ये भी एक बिल्कुल भी अच्छी डेटा नहीं है, क्योंकि एक न्यू कंपनी है और एक छोटी साइज की कंपनी है। ऊपर से अगर प्रमोटर फिफ्टी परसेंट से सीधा फोर्टी परसेंट के भी नीचे आ गया और ऊपर से इतने बड़े हमें डेप्थ देखने को मिल जाता है, साथ साथ लगातार कर्जे इंक्रीज होते जा रहे हैं और जितना भी स्टेक है उनके पास उसमें से भी इतने परसेंट स्टेक प्लेज है। तो ये कुछ मतलब दो चार ऐसे नेगेटिव पॉइंट है जो कि अगर आप mtar टेक्नोलॉजी में बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज़ इन दो तीन पॉइंट को भी ज़रूर नोट करके चलना। पर जैसे मैंने कहा कि अभी अभी लिस्टिंग हुआ दो ढाई साल हुए, बट ग्रोथ बहुत ज़्यादा है इस कंपनी में, मतलब पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। पर सिर्फ हमें एक चीज़ को नहीं देखना है कि कंपनी के जो चार पिलर है बहुत स्ट्रॉन्ग है, फ्यूचर ओरिएंटेड है और फ्यूचर में बहुत कमाल की ग्रोथ दिखा सकता है, जो कि डेफिनेटली दिखा सकता है। लेकिन हमें उसके साथ साथ इन दो तीन पॉइंट को भी हमें नोट डाउन करके चलना चाहिए। अगर आप कोई बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज़ इन तीन पॉइंट को भी ज़रूर नोट करके चलना। कंपनी बहुत शानदार है, लेकिन कोई भी डिसीजन लेने से पहले प्लीज़ इस बार क्यू थ्री के नंबर देखना, उसके बाद आराम से इसके बारे में अपना डिसीजन आप ले सकते हो। अगर हम और एक पॉइंट की बात करें दोस्तों तो टेक्निकल, ये इक्कीस सौ दो हज़ार के ऊपर जब तक है तब तक बहुत बड़े करेक्शन आने के चांसेस बहुत कम है। हाँ, अगर 2000 के ऊपर रहे तो ये अच्छी बात है, क्योंकि अगर टेक्निकली देखा जाए अगर 2000 को ब्रेक कर दिया तो उसके बाद और भी एक बहुत बड़े सेल ऑफ आ सकता है। देन बात करेंगे kpit technology, अगर हम इसकी भी बात करें तो आज के दिन भी छोटा मोटा गिरावट एक सौ एक परसेंट के, पाँच दिन में चार परसेंट के आस, और सिक्स मंथ में देखोगे तो नेट तेजी आपको थर्टी सिक्स परसेंट देखने को मिलेगा। लेकिन ये आपको ट्वेंटी थर्ड नवंबर से जो स्टॉक में करेक्शन हुआ, बहुत ही वैलिड रीजन के चलते स्टॉक गिरा था और तब से लेकर स्टॉक ने कमबैक नहीं, और मैंने कहा भी ये कमबैक तभी आ पाएगा जब कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर आएगा। तो कोई अगर सोच रहा है क्योंकि स्टॉक टॉप लेवल से एग्जैक्टली देखोगे तो बारह परसेंट डाउन है और इससे पहले ये गिरावट हम बहुत बार दिखाते देखने को मिला। तो कोई अगर सोच रहे हैं कि ऐसी गिरावट तो हमें इससे पहले भी देखा तो क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठाना चाहिए। अगर आपने अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं किया और बहुत ही फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो तो ज़्यादा दूर नहीं है दोस्तों, इसी मंथ के लास्ट में कंपनी के नंबर है, नंबर देखना, उसके बाद आराम से चौदह सौ पंद्रह सौ की जगह सोलह सौ में भी खरीद लोगे तो भी चल जाएगा, क्योंकि स्टॉक एक तरफा भागा है, मतलब बहुत कमाल के रिटर्न बना के दिया और स्टॉक एकदम टॉप पे है। और अगर नंबर ख़राब आता है, क्योंकि कंपनी के एक क्वार्टर के सेल्स बारह सौ करोड़ के आसपास, तो क्या अपने ही नंबर को कंपनी मीट कर।